मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई प्रदेश कैबिनेट बैठक में आज सत्रह अहम प्रस्तावों को मंजूरी, जेई और एईएस बीमारी की रोकथाम के लिए आरोग्य पेयजल योजना को मंजूरी। मुख्यमंत्री ने कहा, प्रदेश में छह करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत योजना से लाभ। आज बंजारा समाज की रैली में कहा 200 की आबादी वाले मजरों का विद्युतीकरण करके कराया जाएगा पक्की सड़क का निर्माण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए सामाजिक सुरक्षा योजना के लाभार्थियों से किया संवाद। कहा, जन सुरक्षा के तहत लागू की गई योजनाएँ अलग अलग परिस्थितियों और आयु वर्ग के लोगों के लिए हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल संत कबीर के 620वें प्राकट्य महोत्सव में मगहर में लेंगे भाग। इस अवसर पर संत कबीर अकादमी करेंगे शिलान्यास। मुख्यमंत्री ने लिया कार्यक्रमों की तैयारियों का जायजा। नमस्कार, मैं दिलशाद और समाचार विस्तार से सबसे पहले बात करेंगे आज प्रदेश कैबिनेट में जो अहम फैसले लिए गए। दरअसल यूपी कैबिनेट की बैठक में बुधवार को सत्रह प्रस्ताव पास किए गए। कैबिनेट मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने बताया कि कैबिनेट में जेई और एईएस बीमारी की रोकथाम के लिए आरोग्य पेयजल योजना को मंजूरी देने के साथ ही पुलिस के मैनुअल में कई संशोधन किए गए। बैठक में जेई और एईएस बीमारी के लिए मुख्यमंत्री आरोग्य पेयजल योजना के तहत बस्ती के आसपास सात जनपद और बुंदेलखंड के सात जनपदों में 25 लीटर की क्षमता वाले आरओ लगाए जाएँगे। पाँच साल में इकहत्तर दशमलव पाँच करोड़ खर्च कर सभी प्राथमिक विद्यालयों में आरओ की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इसके लिए ठेके दिए जाएँगे। इसके साथ ही कैबिनेट बैठक में पुलिस के मैनुअल में संशोधन किया गया है। क्लर्क, अकाउंटेंट और कॉन्फिडेंशियल असिस्टेंट दो शादियाँ नहीं कर सकेंगे और ना ही गर्लफ्रेंड रख सकेंगे। साथ ही वर्ष 2017-18 की योजना में अब विभागों को कैबिनेट के ज़रिए प्रस्ताव पास कराना होगा। कौशल विकास मिशन और प्राविधिक शिक्षा विभाग ने आज अनुमोदन लिया।
मुख्यमंत्री आरओ पेयजल योजना, इसके तहत जो बस्ती और गोरखपुर के सात जो आपके डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जनपद हैं, उसमें एईएस जेई प्रभावित जो हैं, साथ ही साथ जो बुंदेलखंड के भी जो सात जनपद हैं, टोटल चौदह जनपद हो गए। इसके अंदर अट्ठाईस हजार इकतालीस सरकारी प्राथमिक उच्च प्राथमिक विद्यालयों में 25 लीटर की क्षमता के अल्ट्रा फिल्ट्रेशन टेक्निक के माध्यम से ये व्यवस्था की जाएगी।
इसके अलावा प्रदेश कैबिनेट बैठक में कैग की रिपोर्ट के लिए अनुमोदन दिया गया और बैठक में फैसला लिया गया कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के दोनों चिकित्सालय का विलय होगा। राज्यपाल ने इसे पुनर्विचार के लिए भेजा है। इस अस्पताल को एम्स की तर्ज पर लाने के लिए भी राज्यपाल ने कहा है। अब इसके कुलपति स्वयं राज्यपाल होंगे। साथ ही पिछड़ा वर्ग के व्यक्तियों को रोजगार प्रशिक्षण के साथ साथ ओबीसी कैटेगरी के लोगों को भी प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसमें कारीगरी, इलेक्ट्रीशियन, सिक्योरिटी गार्ड का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इन्हें किट उपलब्ध कराई जाएगी और लोन भी दिलवाया जाएगा। जनपद शामली में बिजली की समस्या को देखते हुए यहां आप 400 किलोवाट का एक सब स्टेशन 738 करोड़ इकसठ लाख की लागत से बनाया जाएगा। इसमें शामली के अलावा मुजफ्फरनगर और मेरठ के लोगों को भी सुविधा मिलेगी। और वर्ष 2013 में निर्णय किया गया था कि पावर कंपनी की शेल तैयार की जाएगी। सोनभद्र पावर कंपनी शेल बनाई गई थी, जिसे अब खत्म कर दिया गया है। ग्राम सभा की जमीन को सर्किल रेट के आधार पर औद्योगिक विभाग देगा ताकि छोटी इंडस्ट्री को जमीन दी जा सके। बैठक में इस बात को भी मंजूरी दी गई कि यदि कोई भी 1000 करोड़ तक का पीपी ट्रिपल पी मॉडल लगाना चाहता है तो टेंडरिंग प्रक्रिया के तहत सीधे आवेदन कर सकता है।
कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम तथा निर्यात प्रोत्साहन विभाग द्वारा जो एस सी एस टी है, अनुसूचित जाति और जनजाति को ये प्रशिक्षण देते हैं अनेक क्षेत्रों में। मगर ये हमारा संकल्प पत्र में भी था कि इसके अंदर संशोधन करके इसमें ओबीसी को, पिछड़ा वर्ग को भी जोड़ना चाहिए, तो वो आज किया जा रहा है। इसके अंदर अनेक प्रकार के प्रशिक्षण होंगे और जिस प्रकार से बढ़ई, प्लम्बिंग, राजमिस्त्री, सुरक्षा गार्ड, कालीन एवं दरी बुन, बुनाई, पंचर रिपेयरिंग, टेलरिंग, इलेक्ट्रीशियन इत्यादि इस तरह के रहेंगे। सोनभद्र के अंदर ये जो शेल कंपनी है एसपीवी बनाई, इसकी आवश्यकता नहीं है और अभी तक इस पर कोई काम भी नहीं हुआ था, तो इसको समाप्त करने या खत्म करने के लिए आज प्रस्ताव आया, तो ये शेल कंपनी खत्म मतलब बंद की जा रही है।
तो प्रदेश कैबिनेट की बैठक में जो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए उसमें से एक निर्णय यह भी है कि विधायकों को अब दो करोड़ चालीस लाख की विकास निधि मिलेगी, जिसमें 40 लाख तक जीएसटी में जाएगा। और मगहर में विकास के लिए 250 लाख रुपए का बजट दिया गया था, अब इसे सोसाइटी के तहत विकसित किया जाएगा। सरकार ने चार संस्थाओं को इसमें रजिस्टर्ड किया है। एक पुस्तकालय भी इसके अंतर्गत बनेगा। साथ ही उच्च न्यायालय से सेवानिवृत्त न्यायाधीश के पति पत्नी या विधवा पति पत्नी के लिए भत्ता बढ़ाया गया है। इसे चौदह हजार से बढ़ाकर अब बीस हजार और पंद्रह हजार कर दिया गया है। इसके अलावा उच्च न्यायालय के भूतपूर्व न्यायाधीश की मृत्यु उपरांत परिवार को सहायता राशि प्रतिमाह दस हजार और सात हजार पांच सौ भी करने का फैसला किया गया।
माननीय मुख्य न्यायाधीश एवं माननीय न्यायाधीशगण को धनराशि चौदह हजार और दस हजार दी जा रही थी। अब वो बढ़ के बीस हजार और पंद्रह हजार हो गई। वो 2011-12 से वर्ष 2017-18 के अंदर जो देखा गया है वो लगभग 47.82 परसेंट बढ़ा है कि उच्च न्यायालय, माननीय उच्च न्यायालय के भूतपूर्व एवं जो रिटायर्ड माननीय मुख्य न्यायाधीश एवं माननीय न्यायमूर्तिगण के मृत्यु उपरांत उनके स्पाउस, जो धर्मपत्नी है, मतलब दोनों हो सकता है स्पाउस का मतलब, कि क्रमशः 6000 एवं 4000 प्रति माह अनुमन्य किया गया था, वो अब बढ़ के 10,000 और साढ़े सात हजार किया जा रहा है।
चलिए अब रुक करते हैं कुछ और खबरों का। प्रदेश में छह करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत के तहत स्वास्थ्य लाभ मिलेगा। ये योजना 15 अगस्त से शुरू होने की संभावना है। ये बात लखनऊ में आज लखी शाह बंजारा नायक समाज सेवा संस्थान द्वारा आयोजित महारैली में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने संबोधन में कही। उन्होंने कहा कि बंजारा समाज की जो भी दिक्कतें सामने आई हैं, प्रशासन उसकी जांच कर उसका समाधान करे। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश सरकार सभी वर्गों के कल्याण के लिए योजना चला रही है। जो जाति जितनी जागरूक होगी उसको उतना लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा कि सभी लोग अपने बच्चों को जरूर पढ़ाएँ ताकि वे जागरूक बन सकें और योजनाओं का लाभ उठा सकें।
श्रमिकों के बच्चों को अच्छे स्कूलों में पढ़ाने की व्यवस्था, उनके लिए विभिन्न प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध करवाना, लेकिन इन सुविधाओं के बारे में जानकारी हमें होनी चाहिए। शासन की योजनाओं के प्रति जागरूकता और फिर ईमानदारी के साथ पात्रता के अनुरूप उन लोगों तक योजना का लाभ पहुँचा देना। एक नई योजना भी प्रधानमंत्री जी ने घोषित की, वह पूरे देश के अंदर ऐसे परिवारों के लिए जो अच्छी स्वास्थ्य सेवा नहीं प्राप्त कर पाते थे। आयुष्मान भारत के नाम पर उत्तर प्रदेश के अंदर छह करोड़ लोगों को पाँच लाख तक की स्वास्थ्य बीमा की योजना से आच्छादित करने की एक बड़ी अच्छी योजना प्रारंभ होने जा रही है। हमारा प्रयास है कि 15 अगस्त से इस योजना को हम प्रदेश के अंदर लागू कर दें और मैं आह्वान करूँगा, हम जितने जागरूक हो पाएँगे इन योजनाओं के प्रति, उतना ही लाभ हमारे समाज को इन योजनाओं का मिल पाएगा। समाज को जागरूक करना और जागरूकता का सबसे अच्छा माध्यम है शिक्षा। अपने बच्चों को पढ़ाइए, अच्छी शिक्षा दीजिए।
मुख्यमंत्री ने कहा कि लोकतंत्र की आड़ में लोग कानून व्यवस्था को बिगाड़ देते हैं, लेकिन आप लोकतांत्रिक व्यवस्था के तहत यहाँ आए हैं। यहाँ आगमन पर हम आप सभी का धन्यवाद ज्ञापित करते हैं। आप लोगों ने शासन के समक्ष अपनी कुछ
लेते हैं। लोकतंत्र के दायरे में रह करके शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बातों को शासन प्रशासन के संज्ञान में ला करके उसके समाधान का रास्ता निकालना, मुझे लगता है कि लोकतांत्रिक परंपराओं के प्रति सम्मान का ये भाव हम लोगों को आगे बढ़ा सकता है, एक नई दिशा दे सकता है। और मैं धन्यवाद दूँगा लक्खी साहब बंजारा नायक समाज के इन सभी नायकों को, जिन्होंने लोकतांत्रिक मूल्यों पर विश्वास करते हुए आज यहाँ पर उपस्थित हुए हैं।
उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार ने संकल्प लिया है कि 200 की आबादी वाले हर मजरे का विद्युतीकरण करेंगे और पक्की सड़क भी बनाएँगे। अभी तक 15 माह में इकसठ हजार मजरों तक बिजली पहुंचाई गई है। इसके साथ ही 46 लाख परिवारों को निःशुल्क बिजली कनेक्शन दिए गए हैं। प्रदेश के आठ लाख पचासी हजार वंचितों को घर प्रदान किया गया है। इसके साथ ही बहत्तर लाख से अधिक शौचालयों का निर्माण करवाया गया है। इस अवसर पर श्रम मंत्री ने मांग रखी कि बंजारा नायक समाज को अनुसूचित जाति की श्रेणी में रखा जाए।
हम लोगों ने तय किया है कि प्रदेश के अंदर 200 की आबादी के हर मजरे को हम विद्युतीकरण के साथ जोड़ने का कार्य करेंगे और प्रदेश के अंदर 200 की आबादी के हर मजरे तक हम पक्की सड़क बनाने का कार्य भी करेंगे और युद्ध स्तर पर पूरे प्रदेश के अंदर एक कार्य वर्तमान में चल रहे हैं। पंद्रह महीनों में प्रदेश के अंदर हम लोगों ने इकसठ हजार मजरों तक विद्युतीकरण का कार्य पहुँचाने का कार्य किया। छियालीस लाख परिवारों को हम लोगों ने निःशुल्क विद्युत कनेक्शन उपलब्ध करवाया। प्रदेश के अंदर आठ लाख पिचासी हजार गरीबों और वंचितों को आवास उपलब्ध करवाने का कार्य किया। प्रदेश के अंदर लघु और सीमांत किसानों के कर्ज माफ करने के साथ साथ हम लोगों ने प्रयास किया कि खुले में शौच से मुक्त प्रदेश बने। इस दृष्टि से बहत्तर लाख से अधिक शौचालयों का निर्माण प्रदेश के अंदर करवाया गया। रसोई गैस की किल्लत न हो, बहत्तर लाख पचास हजार से अधिक लोगों को रसोई गैस के निःशुल्क कनेक्शन भी उपलब्ध करवाने के कार्य किए गए। भाइयों बहनों, ये एक लंबी श्रृंखला है।
और अब आपको बताते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरकार की सामाजिक योजनाओं के लाभार्थियों से नमो ऐप के जरिए आज बात की। उन्होंने सरकार की बीमा योजना और पेंशन योजना के बारे में लोगों से जानकारी हासिल की। जन सुरक्षा के तहत शुरू की गई योजनाएँ काफी कम प्रीमियम पर लोगों को दुर्घटना बीमा और जीवन बीमा उपलब्ध करा रही हैं। इसके जरिए हर तबका, हर आयु वर्ग के लोग जुड़कर लाभ ले रहे हैं।
प्रधानमंत्री ने नमो ऐप के जरिए देश भर में सामाजिक सुरक्षा का लाभ उठा रहे लाभार्थियों से बातचीत की। इन सभी योजनाओं का मकसद एक समावेशी समाज बनाना है ताकि सभी नागरिक समान अधिकारों के साथ जीवन यापन कर सकें।
हमने तीन बातों पर जोर दिया, banking the unbanked, funding the unfunded and financially securing the unsecured. और आप सब लोगों को बहुत खुशी होगी कि विश्व बैंक की फिनटेक्स रिपोर्ट में कहा गया कि प्रधानमंत्री जनधन योजना एक सफल फाइनेंशियल इंक्लूजन प्रोग्राम रहा।
9 मई 2015 को प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और जीवन ज्योति बीमा योजना शुरू की गई थी। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत 12 रुपए सालाना के खर्च पर 2 लाख का दुर्घटना बीमा उपलब्ध कराया जा रहा है। वहीं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के तहत 330 रुपए सालाना के खर्च पर 2 लाख का जीवन बीमा उपलब्ध है।
कुल मिलाकर देखें तो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और अटल पेंशन योजना, इन तीन योजनाओं के माध्यम से केवल तीन वर्ष में करीब 20 करोड़ लोगों को बीमा योजनाओं के सुरक्षित नेट के अंतर्गत लाया गया है। और इनमें से बावन प्रतिशत, पचास प्रतिशत से ज्यादा लोग हमारे गांवों के हैं, ग्रामीण क्षेत्रों से। पिछले वर्ष सरकार ने प्रधानमंत्री वय वंदना योजना की शुरुआत की। इस योजना के तहत 60 साल से ऊपर के नागरिक को 10 साल तक आठ परसेंट, एट परसेंट सुनिश्चित रिटर्न मिलता है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत 12 रुपये सालाना यानी मात्र एक रुपये प्रति माह के प्रीमियम से 2 लाख रुपये का दुर्घटना बीमा कवर मिलता है।
प्रधानमंत्री ने नमो ऐप के जरिए लाभार्थियों से बात करते हुए केंद्र सरकार के उद्देश्य को बताया। उन्होंने कहा कि सरकार का उद्देश्य ऐसे सभी वंचितों, पिछड़ों और आर्थिक वित्तीय गतिविधियों से अछूते लोगों को मुख्यधारा में शामिल करने का प्रयास है, जिससे एक समावेशी विकास हो सके और नया भारत बन सके।
और चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सुबह संत कबीर नगर में स्थित मगहर की यात्रा पर होंगे। वहां कबीर के 620वें प्राकट्य महोत्सव में शिरकत करेंगे। प्रधानमंत्री समाधि स्थल पर संत कबीर अकादमी का शिलान्यास भी करेंगे। इस संस्थान की लागत तकरीबन 24 करोड़ की होगी।
पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुआ पंडित भयानक होए, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित हो। कबीर की इन पंक्तियों को अगर समझना हो तो उनके निर्वाण स्थली मगहर में आपको आना होगा, जहाँ पर एक तरफ आमी नदी है, दूसरी तरफ मंदिर और तीसरी तरफ ये मस्जिद। मस्जिद और मंदिर दोनों की दीवारें एक हैं और कबीर की समाधि स्थल और उनके मजार भी एक जगह है, जो मजहबी एकता की मजबूत दीवार को प्रदर्शित करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार को महान संत कबीर के प्रगट उत्सव यानी जन्मोत्सव को यादगार बनाने के लिए उनकी समाधि स्थल तक पहुंचेंगे और यहां पर कबीर अकादमी और अंतर्राष्ट्रीय शोध संस्थान का शिलान्यास भी करेंगे।
प्रधानमंत्री जी यहाँ पर कबीर परिपथ का, कबीर एकेडमी का, यहाँ के जो और भी शोध संस्थान से संबंधित जो कुछ पार्ट रह गए थे उसका शिलान्यास भी करेंगे और यह हमें उम्मीद है कि 2019 के पहले संपूर्ण रूप से बन भी जाएगा।
बहुत उत्साह है, ये हेरिटेज घोषित हो गया, स्वदेश दर्शन में मगहर शामिल हुआ और अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल के रूप में जो मानक है उसे पूरा करने के लिए हम लोगों ने प्रस्ताव भिजवाया है और इसलिए हम बहुत प्रसन्न हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मगहर आगमन को लेकर तैयारियां पूरे शबाब पर हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के पहले ऐसे प्रधानमंत्री होंगे जो कबीर के निर्वाण स्थली मगहर आएंगे और कबीर की समाधि स्थल और मजार पर इबादत करेंगे।
तो कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मगहर आने वाले हैं, इसको लेकर वहां तैयारियां जोरों पर हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज वहां पहुंचकर तैयारियों का जायजा लिया और अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी की।
आज से 500 वर्ष पूर्व संत कबीरदास जी ने जो संदेश दिया था, मैत्री का, समता का, शांति और सौहार्द का, आज इस दुनिया को उसकी आवश्यकता है और दुनिया के अंदर वह संदेश पहुंचे इस दिश से आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने योग को वैश्विक मान्यता दिलाई। कुंभ के आयोजन को एक वैश्विक मान्यता दिलाने का कार्य प्रधानमंत्री जी के द्वारा हो रहा है और कल यहाँ पर आगमन प्रधानमंत्री जी का एक अत्यंत महत्वपूर्ण घटना है। पूरे देश और दुनिया के अंदर कबीर पंथ से जुड़े हुए जो संत हैं, जो साधक हैं, जो अनुयायी हैं, उनके साथ साथ भारत की परंपरा, भारत की संस्कृति और भारत की आध्यात्मिक, सांस्कृतिक और सामाजिक विरासत के प्रति श्रद्धा का भाव रखने वाले कोटि कोटि लोगों के लिए भी एक महत्वपूर्ण और गौरव का पल होगा।
आपके विरोधी कहते हैं कि जयंती, उनका जन्म जो है वो बनारस में हुआ, काशी में, यहाँ जो है उनकी मृत्यु हुई, जयंती वहाँ मनाई जानी चाहिए थी यहाँ के।
भाई ये मैंने क्या कहा, पांच सौवां कबीरदास जी का पंचसदी निर्वाण वर्ष है। ये वर्ष में अलग अलग कार्यक्रम अलग अलग स्थानों पर होते हैं और एक संजोग बन रहा है कि पंचसदी वर्ष, निर्वाण के पंचसदी वर्ष के अवसर पर, उनके जन्मदिन के अवसर पर यहाँ पर एक साथ दोनों तिथियों का मिलन हो रहा है।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश पुलिस को सिविल मामलों में रात में दबिश नहीं देने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि पुलिस जघन्य अपराध के अभियुक्तों के अलावा अन्य सामान्य अपराध के अभियुक्त वारंट तामील होती रात में कार्रवाई नहीं करेगी। गत रविवार की रात में लखनऊ की आशियाना थाना क्षेत्र में सिविल मामले में वारंट तामील कराने गए पुलिसकर्मियों द्वारा दुर्व्यवहार की घटना की संज्ञान लेते हुए मुख्यमंत्री ने ये निर्देश दिए हैं। ये जानकारी देते हुए सरकारी प्रवक्ता ने बताया कि लखनऊ के एसपी उत्तरी अनुराग वत्स को संपूर्ण मामले की जाँच कर दो दिन में आख्या उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मंगलवार को लखनऊ के गोमती नगर क्षेत्र में वाहन चेकिंग के दौरान सिपाही द्वारा युवती को डंडा मारे जाने की घटना को गंभीरता से लिया। उन्होंने घटना से संबंधित दोनों सिपाहियों को तत्काल प्रभाव से निलंबित करने के निर्देश दिए थे, जिसके अनुपालन में संबंधित सिपाहियों को निलंबित कर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने 1 जुलाई 2018 से ऑक्सीटोसिन का निजी क्षेत्र में निर्माण प्रतिबंधित करने का फैसला किया है। मंत्रालय ने ऑक्सीटोसिन की आयात पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। एक जुलाई से अब निजी कंपनियाँ ऑक्सीटोसिन नहीं बना पाएँगी। सिर्फ सरकारी क्षेत्र की company Karnataka antibiotics and pharmaceuticals limited ही इसका उत्पाद कर सकेगी। सरकारी और निजी क्षेत्र के निबंधित अस्पतालों और क्लिनिकों में ही अब ये कंपनी ऑक्सीटोसिन की आपूर्ति कर सकेगी। खुदरा दवा विक्रेताओं के जरिए किसी दूसरे रूप और नाम से इसकी बिक्री पर रोक होगी। ऑक्सीटोसिन का दुरुपयोग रोकने के लिए यह फैसला किया गया है। दूध और सब्जियों का उत्पादन बढ़ाने में ऑक्सीटोसिन इस्तेमाल होता है। नशा एवं उन्माद बढ़ाने में भी ऑक्सीटोसिन का इस्तेमाल किया जाता है। इससे ज्यादा इस्तेमाल से कैंसर और हार्मोनल असंतुलन हो सकता है। देश में अभी करीब 130 कंपनियाँ ऑक्सीटोसिन का उत्पादन करती हैं। और जनपद शाहजहांपुर को महानगर घोषित करने के बाद स्मार्ट सिटी जैसे शहरों में शुमार करने की दिशा में सरकार ने बिजली ट्रिपिंग फ्री का काम करना शुरू कर दिया। शहर का कायाकल्प करने के लिए 27 करोड़ की लागत से नए बिजली घर, ओवरलोडिंग की समस्या, बिना शटडाउन किए दूसरा फ्यूज लगाकर बिजली आपूर्ति को सुचारू रूप से चलाकर ट्रिपिंग फ्री सिटी घोषित कर दिया गया। जनपद के अधीक्षण अभियंता अजीत कुमार श्रीवास्तव ने बताया कि शाहजहांपुर नगर निगम को बिजली ट्रिपिंग फ्री करने को लेकर 27 करोड़ रुपए मिले हैं, जिससे शहर के सभी बिजली घरों को आपस में इंटरकनेक्ट किया जाएगा ताकि एक बिजली घर में ब्रेकडाउन करने पर दूसरी बिजली घर की आपूर्ति सुचारू रूप से चलती रहे। उन्होंने बताया इसके लिए 507 ट्रांसफार्मरों के लिए एक फ्यूज यूनिट सेल और नए बिजली घर बनाकर ट्रिपिंग फ्री जोन करने का काम अगले तीन माह में पूरा कर लिया जाएगा।
उसमें शाहजहांपुर भी एक जिला है, नगर महापालिका है। इसको हम लोग पंद्रह अगस्त तक नो टिपिंग जोन से संबंधित कार्य कराए जाने हैं। पंद्रह अगस्त तक नो टिपिंग जोन तक सारे काम समाप्त हो। टिपिंग से निजात मिलेगी और इसमें हमारा कई मल्टी फ्यूज लगेगा, इससे लाइन ट्रिप होता है, ट्रांसफार्मर एक बंद हो जाती है, सारे लाइन बंद हो जाते हैं। इसमें यह है कि ट्रांसफार्मर ट्रिप नहीं होगा, पर्टिकुलर वो लाइन ट्रिप होगा और, और लाइनों की विद्युत आपूर्ति सप्लाई जारी रहेगी।
जनपदवासियों का कहना है कि सरकार का यह कदम सराहनीय है, क्योंकि आज तक इस भीषण गर्मी में सबसे बड़ी समस्या बिजली की ही रहती है। उमस भरी गर्मी में बिना बिजली के दिन काटना मुश्किल होता है।
उत्तर प्रदेश सरकार ने जो भी कदम उठाया है बिजली को लेकर उससे हम लोगों को बहुत बड़ा लाभ मिलेगा और बच्चे हैं जो पढ़ाई लिखाई करते हैं उन्हें भी आराम होगा।
उठाया है जिससे कि अगस्त से मेरी सरकार ने 24 घंटे लाइट देने का वादा किया है।
और इलाहाबाद में बन रही रोडों के किनारे पुराने से पुराने पेड़ों को अनगिनत काटने के विरोध में ह्यूमन राइट्स के बैनर तले कई विश्वविद्यालय के विधि छात्र छात्राओं ने आज इलाहाबाद के सुभाष चौराहे पर पेड़ बचाने के लिए एक जन जागरण यात्रा निकाली। इस यात्रा के माध्यम से जन जागरण को पेड़ बचाने के लिए प्रोत्साहित किया गया और पेड़ से होने वाले लाभों को आम जनमानस को बताया गया। उन्होंने सरकार से मांग की कि पेड़ों की कटाई जिस तरह से हुई है उसी प्रकार पेड़ों का वृक्षारोपण करके उसकी पूर्ति की जाए। इस मौके पर ह्यूमन राइट्स के अध्यक्ष और इलाहाबाद हाईकोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता के के राय ने बताया कि हम लोग पेड़ को बचाने के लिए और पेड़ को लगाने के लिए ये जन जागरण अभियान शुरू कर रहे हैं, जिसमें हमारे साथ सभी वर्ग के लोग शामिल हो रहे हैं और उसमें अधिक से अधिक सहभागिता कर रहे हैं।
ऑनरेबल जस्टिस प्रदीप सिंह बघेल ने स्वतः संज्ञान लेकर दोपहर बाद आज हमारे विद्यार्थियों के भी जनहित याचिका पर बहस होनी है। हम चाहेंगे कि योगी जी, जो प्रकृति के बहुत बड़े पुजारी हैं, तत्काल उत्तर प्रदेश में और इलाहाबाद में पेड़ कटाई पर पुनः प्रतिबंध लगाएँ।
और अब बात मौसम की। डेढ़ सप्ताह की देरी के बाद बंगाल की खाड़ी से चला मानसून बिहार, झारखंड होते हुए पूर्वी उत्तर प्रदेश में पहुँच गया है। आज लखनऊ में बादल छाए रहने के कारण तापमान में कमी आई। वहीं पूर्वी उत्तर प्रदेश में कुछ जगहों पर बारिश ने लोगों को गर्मी से राहत जरूर दी। मौसम विभाग का अनुमान है कि आज मथुरा, अलीगढ़, हाथरस, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, शाहजहांपुर, जालौन समेत कई जनपदों में तेज हवाओं के साथ बारिश की बौछारें पड़ सकती हैं। प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आज अधिकतम तापमान छत्तीस दशमलव नौ, कानपुर का सैंतीस दशमलव छह, इलाहाबाद का पैंतीस दशमलव आठ, गोरखपुर का चौंतीस दशमलव पांच, वाराणसी का बत्तीस दशमलव नौ, आगरा उनतालीस दशमलव चार, बरेली का पैंतीस और झांसी का सैंतीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। और अब अंत में प्रमुख समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में हुई प्रदेश कैबिनेट की बैठक में आज सत्रह अहम प्रस्तावों को मंजूरी। जेई और एईएस बीमारी की रोकथाम के लिए आरोग्य पेयजल योजना को मंजूरी।
मुख्यमंत्री ने कहा, प्रदेश में छह करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत योजना से लाभ। आज बंजारा समाज की रैली में कहा 200 की आबादी वाले मजरों का विद्युतीकरण करके कराया जाएगा पक्की सड़क का निर्माण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए सामाजिक सुरक्षा योजना के लाभार्थियों से किया संवाद। कहा, जन सुरक्षा के तहत लागू की गई योजनाएँ अलग अलग परिस्थितियों और आयु वर्ग के लोगों के लिए हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल कबीर के 620वें प्राकट्य महोत्सव में मगहर में लेंगे भाग। इस अवसर पर संत कबीर अकादमी करेंगे शिलान्यास। मुख्यमंत्री ने लिया कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा। इसी के साथ समाचार समाप्त हुए। हमें दीजिए अनुमति, लेकिन आप देखते रहिए दूरदर्शन उत्तर प्रदेश। नमस्कार।